हेलो एवरिवान इस वीडियो में हम मल्टिप्लिकेशन और डिवीजन का रिलेशन समझेंगे कि मल्टिप्लिकेशन और डिवीजन दोनों एक दूसरे पे कैसे डिपेंड करते हैं चलिए फर्स्ट कुश्चिन देखते हैं यहाँ पे हमें लिखा है 7,8,56 हमें पता है 7, 8 जा 56 होता है अब हम देखते हैं कि अगर हम डिवाइट कर रहे हैं तो वो कैसे काम आएगा अगर हम 56 को 8 से डिवाइट करेंगे तो 8 की टेबल में 56 कितनी बार में आता है 7 बार में और अगर हम 56 को 7 से डिवाइट करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा 7 की डेबल में 56 कितनी बार में आता है 8 बार में हुआ ना ये दोनों एक दूसरे से related multiply और divide ऐसे ही next question देखते है 6 तरीजा हमें पता है कितना होता है 18 ये question समझाने से पहले मैं ये समझती हूँ कि आपको division की थोड़ी basic knowledge होगी जो आपने first में और second में किया है ठीक है चले अब इसको करने करके देखते हैं अगर हम 3 को 18 से divide करते हैं 18 divided by 3 तो 18 की table में 3 कितनी बार में आता है 6 बार में आ गया 6 और अगर हम 18 को 6 से divide करते हैं तो 18 की table में 18 कितनी बार में आएगा 3 बार में आगे न अगर हम 6 और 3 की multiply करते हैं तो 18 और अगर हम इसको divide करते हैं तो जिसकी multiply करने पर हम divide करें वो number आ जाता है अब यहाँ पर 6 7 जा 42 होता है 42 को अगर हम 6 से divide करेंगे तो कितना आ जाएगा 7 और अगर हम 42 को 7 से divide करेंगे तो आ जाएगा 6 7 की table में 42 कितनी बार में आता है 6 बार में 16 को अगर हम 8 से divide करते हैं तो कितना आ जाएगा 2 और 16 को ही अगर हम 2 से divide करेंगे तो 16 की table में 16 कितनी बार में आता है 8 बार में तो आ जाएगा 8 यहाँ पर 5 और 6 को multiply करना है 5 6 और 30 होता है 30 को अगर हम 5 से divide करते हैं मतला 5 का table अगर हम पढ़ नहीं है तो 30 कितनी बार में आएगा 6 बार में और ऐसे 30 अगर हम 6 से डिवाइट करते हैं तो 6 का table अगर हम कितनी बार में पढ़ेंगे जो हमारा 30 आजाए तो 5 बार में यहाँ 10 है multiply 2 लिखा है मतलब 10 2 से 20 होता है पता है हम यह बात 20 की table में 20 कितनी बार में आएगा 10 बार में और 20 को ही अगर हम 10 से डिवाइट कर देंगे तो 10 की table में 20 कितनी बार में आता है 2 बार में मतलब यह दोनों एक दूसरे पर depend करते हैं अब यहाँ पर यह नाइन मल्टिप्लाइब 4, 36, 9, 4, 36 होता है पता है हम 36 को अगर हम 9 से डिवाइट करेंगे तो 4 आ जाएगा क्यूंकि 9 की table में 36 कितनी बार में आता है 4 बार में और 36 को अगर हम 4 बार में डिवाइट करना है तो कितनी आ जाएगा 9 समझ में आएगी questions है ना easy next देखते है complete the following करना है हमें जसी यहाँ पर ही करा था वैसे ही करना है अगर हम यह multiply दे रख और divide में पूछाए कि क्या आएगा 7 3 सा पता है में 21 होता है अगर 21 को 3 से divide करें तो क्या आ जाएगा यह वाले दोनों number यूज़ कियें तो क्या जाएगा यह 7 अभी हमने देखा था अगर हम यह दो number यूज़ करनें तो हमारा आंसर यह आता था, अगर हम यह दो नंबर यूज करें तो हमारा आंसर यह वाला नंबर आ जा रहा था, वैसे ही यह करना है, 8 5s of 40, तो 5 की टेबल में 40 कितनी बार में आ जाएगा, यह दूसरा वाला नंबर नहीं है, तो वो यहाँ पे आ जाएगा, 8 बार में, और वैसे भी, 5 की टेबल में 40 कितनी बार में आता है, 8 बार में, 10 multiply 6 होता है, 60, 60 को 6 से divide करेंगे तो कितना आ जाएगा, 6 से divide करेंगे तो कितना आ जाएगा, 10, next 7 multiply 4 कितना तो 28 28 को 4 से divide करेंगे तो कितना आजाएगा हमारा 7 समझ में आए ना next करते है using the multiplication table and fill the blanks यहाँ पे तो हमें multiply करके दे रखा था दोनोकोशन्स में अब यहाँ पे हमें multiplication नहीं दे रखिया हमें खुद से multiply मतलब सोचना है और करना है 34 and 32 divided 8 अब 8 की table में 32 कितनी बार में आता है 8 1s are 8, 8 2s are 16, 8 3s are 24, 8 4s are 32 तो कितनी बार में आया 8, 4s are 32 तो यहाँ पे क्या आजाएगा 4 यहाँ पे 15 को डिवाइट करना है 3 से तो 3 की table में 15 कितनी बार में आएगा 5 बार में इसके लिए हमें tables learn होनी चाहिए 72 को 8 से डिवाइट करना है तो 8 की table में 72 कितनी बार में आएगा अब 8 का table learn होगा तो पता होगा कि 72 कितनी बार में आता है 9 बार में इसके लिए आप लोग tables learn कर लिजेगा 36 को 4 से डिवाइड करेंगे तो 36, 4 की टेबल में किती बार में आता है 9 बार में 10 की टेबल में 90 किती बार में आता है 90 को 10 से डिवाइड करना है तो 9 बार में 9, 45 को 9 से डिवाइड करना है तो 45, 9 की टेबल में किती बार में आता है 5 बार में ते हो गया answer Next है fill in the blocks यहाँ पे हमें box दे रखे हैं उन्हें हमें fill करना है जब भी हम किसी दो same number को जैसे यहाँ पे लिखा है 65 और 65 अगर हम 65 और 65 को divide करेंगे तो answer हमारा क्या आजाएगा 1 कभी भी हम किसी दो same number को divide करते हैं तो answer हमारा 1 आता है और अगर हम किसी number को 0 से divide करते हैं तो answer हमारा 0 आ जाता है यहाँ है 65 और 65 को divide करेंगे तो कितना आजाएगा 1 अब यहाँ पे हमें answer 1 दे रखा और यहाँ पे लिख रखा है 127 answer कभ 1 आएगा जब हम दो same numbers को divide करेंगे तो यहाँ पे भी क्या जाएगा 127 यहाँ पे भी हमें answer 1 दे रखा है और यहाँ पे 222 दे रखा है तो यहाँ पे भी कौन सा number आ जाएगा 222 क्योंकि जब हम दो number same होते हैं तभी answer हमारा 1 आता है 30 को अगर 1 से divide करेंगे तो कितना आएगा 30 अगर किसी number को 1 से divide करते हैं तो नंबर खुद ही आ जाता है अब यहाँ 0 है और यहाँ 106 है अब किसी number को 0 से divide करेंगे तो answer कितना आएगा 0 अब यहाँ पे 0 answer दे रखा यहाँ पे 95 तो किसी number को 0 से divide करेंगे तो answer 0 आप आप लोगों को यह question समझ में आयोंगे Thank you करेंगे करेंगे